स्वागत है आपका, अभिनंदन, welcome और स्वागत मैं करता हूं KD LIVE के इस प्लेटफॉर्म पर। पुष्पेंद्र शर्मा के साथ आप इस समय लाइव हो चुके हैं। तो आज मैं आपके सामने जो हाजिर हुआ हूं, इस समय आपको भी पता है इस समय क्या चल रहा है सिनेरियो। मार्केट का सिनेरियो ये है कि कल पाँच बजे SSC CGL mains का जो पेपर हुआ उसकी आंसर की रिलीज हुई। जब आंसर की आई, इस समय आप देख रहे होंगे चारों तरफ इस समय केवल आंसर की घूम रही है। आप लोगों ने पेपर देखा होगा, अपने मार्क्स आपने काउंट किए होंगे, आपने ये चेक किया होगा कि आपके नंबर ऑफ मार्क्स कितने बन रहे हैं। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? तो सारे के सारे बच्चों ने इस चीज को देखा होगा। अब बहुत सारी चीजें इस समय दिमाग में चल रही हैं। जब पेपर हुआ, जिस समय SSC CGL mains का पेपर चल रहा था, उस समय सबसे बड़ी चीज ये थी कि चारों तरफ एक बात फैल रही थी, पेपर बहुत आसान आ रहे हैं, पेपर बहुत आसान आ रहे हैं। लेकिन एक्चुअल में ऐसा था नहीं। समझ में आ गया? ऐसा एक्चुअल में था नहीं। यदि आप मैथ के भी तीस क्वेश्चन देखें तो मैं सच बताऊं, पांच से छह, पांच छह, पांच छह क्वेश्चन बड़े अच्छे क्वेश्चन दे रखे थे। हाँ, मैं ये जरूर मानता हूं कि पच्चीस क्वेश्चन बेहद आसान थे, लेकिन चार से पांच, चार से पांच क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन थे। यदि उनमें दिमाग लगाया जाए, उन क्वेश्चनों को करने के लिए माथा पच्ची करनी पड़ रही थी, उतने भी आसान नहीं थे वो क्वेश्चन। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? अब कुल मिलाकर के जो सबसे बड़ा जो दिक्कत हुई वो ही कंप्यूटर और टाइपिंग। बहुत सारे बच्चों ने टाइपिंग को बहुत हल्के में लिया। न जाने कितने ऐसे बच्चे थे जिनकी टाइपिंग बिगड़ गई, न जाने ऐसे कितने बच्चे हैं जो कंप्यूटर में बाहर होंगे। तो कुल मिलाकर के ये बोलना कि पेपर आसान था और ये बोलना कि कट ऑफ ज्यादा जाएगा, ये बिल्कुल सरासर गलत है। मेरी बात को समझ रहे हैं? आजकल बहुत सारे लोग आपको सर्वे करेंगे, वो ये भी बताएंगे कि हमने पचास बच्चों, पचास हजार बच्चों का सर्वे किया, कट ऑफ इतना जाएगा, कट ऑफ इतना जाएगा। मैं आपको सच बताऊं तो ये सारी चीजें बिल्कुल फेक होती हैं। आप किसी भी लॉजिक के आधार पर कट ऑफ को आप बता ही नहीं सकते कि कट ऑफ कितनी जाएगी, एक अंदाजा लगा सकते हैं। आपको पता है सीजीएल प्री में जब सीजीएल प्री का पेपर हो रहा था तो सारे के सारे लोग अंदाजा लगा रहे थे कि कट ऑफ, कुछ बोल रहे थे एक सौ बीस जाएगा, कुछ बोल रहे थे एक सौ पच्चीस जाएगा, कुछ लोग तो यहां तक कह रहे थे कट ऑफ सौ जाएगा, कट ऑफ तो एक सौ चौदह, एक सौ पंद्रह गया। तो ये सारी की सारी चीजें निराधार होती हैं। समझ में आ गया? और यूट्यूब तो है भाई साहब, आप भी जानते हैं यूट्यूब की दुनिया को। यूट्यूब पर वही टीचर आपसे ये बोल रहा होता है कि बेटा आप ना पढ़ाई पे फोकस करो, अपने टाइम को बर्बाद मत करो, समय की कीमत को समझो। और वही टीचर पूरे दिन में अपनी कम से कम दस रील्स उस चैनल पे अपलोड कर रहा होता है। तो इसका मतलब आप उस बच्चे से ये भी कह रहे हो कि बेटा टाइम की कीमत समझो और टाइम मत बिगाड़ो, और आप ही यूट्यूब पर लगातार पूरे दिन में लगभग छह से सात रील्स उस पर अपलोड कर रहे हो, शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हो, तो बच्चा क्या खाक टाइम बचाएगा? वो तो पूरे का पूरा टाइम तुम्हारी रील्स देखने में ही निकाल देगा। कुल मिलाकर के इन बातों को आपको समझना होगा। तो ये सर्वे, ये पचास हजार लोगों का सर्वे, कट ऑफ इतना जाएगा, फलाना ढिकाना, वो सारी चीजें निराधार है। हाँ, इतना मैं जरूर कह सकता हूं, तजुर्बे के आधार पर हम सभी टीचर लोग इतना जरूर कह सकते हैं कि लगभग लगभग जो कट ऑफ, जहां तक मेरा अनुमान है, मेरा जो अनुमान है मैं वो भी बता रहा हूं, और वो अनुमान लगभग लगभग 90% तो बिल्कुल सही निकलेगा, ये मैं गारंटी के आधार पे कह सकता हूं। और ये चीजें मैं सीधी नंबर ऑफ वैकेंसीज के आधार पे मैं अनुमान लगा के बता सकता हूं कि नंबर ऑफ वैकेंसीज इतनी है और कट ऑफ लगभग इतना जाएगा। सही है। तो दो बातें, तीन बातें ये, बहुत सारे बच्चे सर मार्क्स कम बन रहे हैं, ज्यादातर बच्चे, ज्यादातर बच्चे, बहुत सारे बच्चे ये कह रहे हैं सर मेरे नंबर तो 250 बन रहे हैं, सर मेरे नंबर तो 260 बन रहे हैं, सर मेरे नंबर तो 280 बन रहे हैं। ज्यादातर परेशान वही हैं जिनके नंबर 255, 260, 265, 270 बन रहे हैं, वही बच्चे इस समय सबसे ज्यादा परेशान भी हैं। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? तो पहला पॉइंट ये है कि सर मैंने नंबर तो चेक कर लिए, क्या सर मेरा स्कोर सेफ कितना रहेगा, मेरे कितने नंबर होने चाहिए जिससे कि मैं सेफ हो जाऊं कि हाँ जी मुझे नौकरी मिल जाएगी। तो what is the safe score out of 390, 390 में से सेफ स्कोर क्या होगा जिससे कि मुझे सरकारी नौकरी मिल जाए। पॉइंट नंबर वन। दूसरा पॉइंट, अब दूसरा पॉइंट ये है, मैं आपको पहले बता दूं कि देखो पेपर आसान आना, यदि पेपर आसान आया है तो इससे कट ऑफ पे कोई फर्क खास नहीं पड़ेगा। मेरी बात समझ रहे हैं? यदि आप ऐसा बोलेंगे तो वो बिल्कुल निराधार है, वो गलत है बिल्कुल, क्योंकि इस समय मैंने देखो साफ साफ थंबनेल में भी लिखा है, पहली बात नॉर्मलाइजेशन होगा, मैं आपको पहले भी बता दूं। तो जो बच्चे ऐसे हैं, हो सकता है कि कुछ बच्चों के नंबर 260 बन रहे हो, नॉर्मलाइज होके हो सकता है वो 275 तक भी पहुंच जाए, तो वो भी सेफ हो सकते हैं। तो अभी उथल पुथल होना है बहुत ज्यादा, वो बच्चे नॉर्मलाइज होना है, कंप्यूटर क्वालिफाइंग, न जाने न जाने कितने ऐसे बच्चे होंगे जो कंप्यूटर में बाहर होंगे, क्योंकि इस बार कंप्यूटर का पेपर बहुत तगड़ा आया था, तो इस बात को भी दिमाग में सेट रखें। तो यदि आप लोगों ने कंप्यूटर क्वालिफाइंग कर लिया, आप कंप्यूटर क्वालिफाई करके बैठे हैं और आपके मार्क्स लगभग 270, 265, 275 बन रहे हैं, 265 के आसपास, 270 के आसपास, तो अभी बहुत उथल पुथल होना है, समझ आया। और तीसरे नंबर पे टाइपिंग, आप अभी देखिएगा न जाने कितने लोग टाइपिंग में फेल होंगे, समझ में आया। तो देखो, यदि मैं एक तजुर्बे के आधार पे बात करूं, मुझे भी पढ़ाने का बहुत लंबा तजुर्बा है, सही है, न जाने क्या क्या पढ़ता है बच्चा। इस समय आप YouTube पे देख लो, आपको सिर्फ मैथ के ही टीचर नजर आएंगे। सिर्फ क्या YouTube पे आपको जीएस के टीचर बहुत कम नजर आएंगे, YouTube पे आपको रीजनिंग के टीचर बहुत कम नजर आएंगे, सिर्फ आपको मैथ मैथ मैथ। अरे मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, मेरा आपसे क्वेश्चन है, मैथ का लेवल देख रहे हो आप? आप ये चेक कर पा रहे हो? पिछले चार पांच साल से देखें, 2017 के बाद से हम देखें, मैथ के पेपर देखे हैं आपने? आप किसी भी टीचर से पढ़ लो, किसी भी टीचर से पढ़ लो, नोट्स बना लो, अरे मैथ में तो तब भी आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे। लेकिन क्या कभी आपने ये सोचा सरकारी नौकरी लेने के लिए किस चीज को ज्यादा पढ़ना चाहिए? जो बच्चा समझदार होगा तो एट प्रेजेंट वो जीएस पे ज्यादा काम करेगा एज कंपेयर टू मैथ। आप और जबकि उल्टा सिनेरियो बना रखा है, बच्चा सुबह शाम सुबह शाम मैथ के पीछे पागल हो रखा है। मेरे प्यारे बच्चों, हालात, परिस्थिति और समय के अनुसार जो इंसान अपने आप को ना बदल पाए वो इंसान फिर कामयाब नहीं हो पाता। पहले SSC CGL mains में केवल मैथ और इंग्लिश आता था, वेटेज मैथ और इंग्लिश का सबसे ज्यादा होता था। पहले केवल 50 नंबर का रीजनिंग और 50 नंबर का जीएस आता था। टोटल 600, जो हमारा 500, 200 नंबर का मैथ मेंस में होता था, 200 नंबर का मेंस इंग्लिश का होता था मेंस में। तो 200 200 नंबर के मैथ और इंग्लिश आते थे, तो बच्चा पागल रहता था और लाजमी है कि मैथ और इंग्लिश पढ़ना। लेकिन अब क्यों, अब क्या है, अब मेंस में मैथ भी आना है, रीजनिंग भी आना है, जीएस भी आना है आपका, और इंग्लिश भी आना है, सब आना है। और इस बात को भी ध्यान में रखते हुए कि मैथ का लेवल बहुत लो लेवल आ रहा है, किसी भी टीचर से आप पढ़ लो, उसके नोट्स ढंग से यदि आपने बना रखे हैं, ओनली आप बेसिक आपके क्लियर हैं, आपके मैथ में तो 30 में से 25 क्वेश्चन तो हो ही जाने। अब आप देखो एवरेज नंबर ऑफ अटेम्प्ट यदि आप देखें, एवरेज जो बच्चों ने जो एवरेज एवरेज जो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं वो लगभग 30 में से 25, 24, 22, 25, 26, 25 लगभग बच्चों ने सभी ने किए हैं। तो क्या सिलेक्शन मैथ से हो जाएगा? नहीं हो सकता। सिलेक्शन उनका होगा जिन बच्चों ने जीएस बहुत अच्छे से दिया है। जीएस पर डिपेंड है, डिपेंड तो सब पे है, मैं ये नहीं कह रहा कि मैथ पे नहीं है, रीजनिंग पे नहीं, सब पे डिपेंड है। लेकिन जहां पर जिन बच्चों ने लीड लिया है, अब भाई बताओ मैथ में आप, आपने बहुत मैथ पढ़ा, आप 26 क्वेश्चन करके आ रहे हो, दूसरा बच्चा 24 क्वेश्चन करके आ रहा है, तो दो ही क्वेश्चन तो ज्यादा कर लिया आपने। लेकिन जीएस में वो लड़का 18 क्वेश्चन करके आ रहा है, तुम केवल 13 क्वेश्चन करके आ रहे हो, तो तुमसे तो 6-7 क्वेश्चन आगे निकल गया वो, 7 क्वेश्चन।
वो बच्चा 20 20 22 22 क्वेश्चन करके आ रहे हैं जीएस में, वो 22 करके आ रहे हैं, तुम केवल 12 करके आ रहे हो। तो कुल मिलाकर के मेरे प्यारे बच्चों जीएस पे सबसे ज्यादा ध्यान दो। समझ में आ गया? ये जो मैथ का जो टोरा है ना, ये जो मार्केट में जो शोर शराबा रहता है, उससे बचो, फिजूल की चीजों से बचो। तो कुल मिलाकर के मैं फिर यही कहूंगा कि कुछ नहीं रखा इन बातों में, समझ में आ गया कि कुछ नहीं रखा इन बातों में, और पूरा का पूरा फोकस कर लो पढ़ाई में इन रातों में, अदरवाइज तो कुछ ही दिनों में खुरपा मिल जाएगा हाथों में। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? फिजूल की चीजों से बचो, फिजूल की बातों से अपना ध्यान हटाओ। जिन बच्चों को लग रहा है अब तो भाई, अब तो जो भी होना है, जो भी कुछ होना है, है ना, सही है, जो भी चीजें होनी वो ना अब तुम्हारे हाथ में ना हमारे हाथ में, अब तो हो गया, पेपर भी दे दिया, जो भी कट ऑफ जाएगी सब देखा जाएगा। कुल मिलाकर के जनरल कट ऑफ मेरे हिसाब से 270 275 के आसपास, जहां तक मैं अनुमान लगा रहा हूं 270। बाकी लोगों का कुछ और कहना है, मेरा कुछ और कहना है, तो कट ऑफ 270 के आसपास जाएगी, सही है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के उसके लिए आपको तैयार रहना है। जनरल कट ऑफ मैं आपको बता रहा हूँ। एडवांस मैथ में सर आप इतना फास्ट क्यों पढ़ाते हो, हैं? अमन बोल रहे हैं कि सर एडवांस मैथ आप इतना फास्ट क्यों पढ़ाते हो? बेटा मुझसे तो स्लो कोई पढ़ाता भी नहीं होगा, मैं समझ में आ गया, मुझसे स्लो तो कोई पढ़ाता भी नहीं होगा, मुझसे धीमा टीचर शायद ही मिले आपको, बहुत धीमा मैं पढ़ाता हूँ, सही है। तो आप ये बोले कि सर आप इतना फास्ट क्यों पढ़ाते हो, तो शायद आप गलत बोल रहे हैं ना। आप ये भी बोलिए, पेपर एक तरफ पेपर रखो, सही है, एक तरफ पेपर रखो और दूसरी तरफ मेरा नोट्स रखो, और दोनों को मिला करके देखना कि कितने क्वेश्चन कॉपी में मिले। समझ में आया नहीं? तो उससे मैटर करता है, ठीक है। कुल मिलाकर के ये सारी चीजें मैंने आपको बताई। तो आप लोग जिन बच्चों के नंबर 265 270 के आसपास हैं वो बिल्कुल लगभग लगभग सेफ हैं, क्योंकि वो सारी चीजें अब डिपेंड करेंगी नॉर्मलाइजेशन के ऊपर, कितने बच्चे कंप्यूटर में बाहर हुए, कितने बच्चे टाइपिंग में बाहर हुए, तब जाके सारी चीजें क्लियर होंगी। कुल मिलाकर के इन चीजों से अपना ध्यान हटाओ, और यदि लग रहा है कि आप सेफ हैं तो ठीक है, अदरवाइज ये बात क्यों नहीं ध्यान रखते हो, 4 महीने के बाद जुलाई में दोबारा पेपर होना है, जुलाई में SSC CGL प्री का दोबारा पेपर होना है, केवल 4 महीने बाकी हैं, जी जान लगा दो, किसी का वेट मत करो, जुट जाओ पढ़ाई में दोबारा से। तो आप भी जानते हैं मैं फिजूल की बातें नहीं करता हूं, मैं उन टीचरों में से हूं जो स्ट्रेट एंड फॉरवर्ड बोलता हूं। आप मेरी बात को समझ गए तो सही है।
सही है भाई। आगे सर वाव हलवाई बुक कर सकते हैं सर, आप बताओ कुछ और, कुछ और आपको पूछना हो तो आप मुझसे पूछ लो जल्दी से। एक बच्चा बोल रहा है हमारा स्मार्ट ही सर, बिल्कुल स्मार्ट तो मैं लग ही रहा हूँ, क्यों भाई स्मार्ट लग रहा हूँ नहीं लग रहा बताओ जरा, स्मार्ट लग रहा हूँ तो बहुत बढ़िया है भाई, स्मार्ट लग रहा हूँ तो इससे बढ़िया तो क्या ही हो सकता है। चलो भाई चलो, है ना, तो यहीं तक रखेंगे कुल मिलाकर के, है ना, चीज़ों को बस हम यहीं तक रखेंगे, सही है। बोलो रे बोलो, ठीक है भाई, तो है ना, फिलहाल इजाज़त मांगता हूं मैं, है कुछ और पूछना है क्या सर जी? जिनके मार्क्स बन रहे हैं ज़्यादा वो कंप्यूटर में ना हो पाए तो डिस्क्वालीफाई होगा? बिल्कुल, क्योंकि कंप्यूटर तो क्वालिफाइंग था और कंप्यूटर में यदि आप क्वालिफाई नहीं कर पाए तो आप बाहर हो जाएंगे। Safe score, general safe score जो जाएगा जनरल कैटेगरी में मेरे हिसाब से 270 के आसपास, 265 और 270, 5 नंबर इधर या 5 नंबर उधर, मेरे हिसाब से 270। समझ में आ गया। नीतू मैम की क्लास कहाँ से ले सकते हैं? आप मुखर्जी नगर आ जाइए, मुखर्जी नगर में आके आप वहां से ले सकते हैं। मुखर्जी नगर में नीतू मैडम का फाउंडेशन बैच आप ले सकते हैं ऑफलाइन। ऑनलाइन खरीदना है तो आप KD LIVE पर जाइए और नीतू मैडम का ऑनलाइन बैच खरीद लीजिए। तो ये ढेर सारी हमारी बातें थी, ढेर सारी हमने बातें की, सही है। एक बच्चा बोला सर SSC CGL 2023 का नया बैच आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, KD LIVE पर जाइए, आपको मैथ पढ़ना है तो मेरा बैच तो कल से ही आ रहा है, कल से मेरा एक नया बैच आ रहा है, आप वहां से मेरा बैच खरीद लो। तो जो भी आपको करना है सारी चीजें अवेलेबल हैं, लेकिन आप याद रहे, आपको सिर्फ मैं एक टीचर होने के नाते यही कहूंगा कि फिजूल की चीजों में अपना समय जाया ना करें, अपना वक्त ना बिगाड़ें। जितना वक्त आप इधर उधर बिगाड़ रहे हो उतना ही वक्त, सही है, सही है, उतना ही वक्त आप करंट अफेयर पे बिगाड़िए, स्टैटिक जीके पर बिगाड़िए, जीएस पर बिगाड़िए अपना समय, इंग्लिश की वोकैब में बिगाड़िए। तो जितना समय आप यूट्यूब पर फिजूल की चीजों में बिगाड़ रहे हैं, आप पढ़िए, आप यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन फिजूल का टाइम यूट्यूब पे मत बिगाड़िए। आप समझ रहे हैं ना, मेरी बात को समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं, है ना? तो वो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होगा। जुलाई में आपका पेपर है, तो कुछ और पूछना है तो according to me safe score is 270 around, 5 number इधर या 5 नंबर उधर। तो फिलहाल हमने बहुत सारी बातें की और बहुत कुछ हमने डिस्कशन किया। केडी कैंपस में आपके अलावा एडवांस मैथ कौन पढ़ाता है? अमन कुमार है ना, सही है, अमन कुमार जी। पूजा यादव सर कंप्यूटर की कट ऑफ कितनी जाएगी? अरे भैया पूजा यादव तुम्हें तो यही नहीं पता है, हम्म, अब तो मैं क्या ही बताऊं, बताओ जरा, है ना, सही है। एसएससी का कट ऑफ कब तक आ जाएगा? बहुत ही जल्दी आएंगी चीज़ें, आजकल तो एसएससी बहुत तेज एक्शन ले रहा है, किसी ने सोचा था इतनी जल्दी आंसर की आ जाएगी? <coughs> बताओ, अभी मेंस का पेपर हुआ है, तुरंत की तुरंत आंसर की आ गई। तो क्या आपने सोचा था कि इतनी जल्दी आंसर की आ जाएगी? कभी सोचा था आपने कि SSC CGL की आंसर की इतनी जल्दी रिलीज हो जाएगी? तो भाई इस समय एसएससी बहुत तेज काम कर रहा है। और एसएससी मेंस का जो ये पेपर हुआ था इसमें बहुत सारे क्वेश्चन गलत आए थे। जो गलत आए थे उनके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, और जो भी क्वेश्चन गलत आए थे उन पे एसएससी सभी को नंबर देती है। समझ में आ गया? तो आपको दोबारा से पैसे खराब करने की जरूरत नहीं है, है ना। बहुत सारे बच्चे जो क्वेश्चन है ना, जो क्वेश्चन पेपर में गलत आते हैं, समझ में आया, तो पैसे दे करके आप वो करते हैं आरटीआई के थ्रू, सही है, बहुत सारे बच्चे करते हैं और वो फिर तो उसकी जरूरत नहीं है, वो हो चुका है, इसलिए सभी को नंबर मिलेंगे। जो क्वेश्चन गलत आए थे, जिन बच्चों ने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, उन पर एसएससी उनको पूरे के पूरे नंबर देगी जो क्वेश्चन गलत थे। और बताओ, समझ में आ गया? सही है। और जो बच्चा कंप्यूटर में डिस्क्वालीफाई हो गया वो तो बाहर ही हो जाना है, उसको सोचना नहीं है। यदि आपके नंबर बन रहे हैं, मैंने माना 300, और आप कंप्यूटर में डिस्क्वालीफाई हैं तो आप बाहर हो गए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि कंप्यूटर क्वालिफाइंग था, आपको कंप्यूटर क्वालिफाई करना था। समझ में आ गया? तो कुल मिलाकर के मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत। बिंदास तरीके से पढ़िए, फेरबदल बहुत होना है। जिनके नंबर 255 बन रहे हैं, 260 बन रहे हैं, तो अभी बहुत कुछ उथल पुथल होना है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।